हेलो दोस्तों मेरा नाम राजेश है और मैं आपके सामने ये वीडियो लेगे आया हूँ इस वीडियो में मैं एक बहतरीन टूल के बारे में बताने जा रहा हूँ जो टूल का नाम है डीपी टूल्स तो आईए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि मैंने ये टूल कहां से डाउनल कर दो अबसे बारे मेरे मने का ऐघर टूल पे चू करते हैं रेख और और आपके बार ये जाए कख करने चाने अगयर आटी आटीप ञुआ हम ने कहीं से अलगल से में इस तो फिसकर कर देखो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है तो सबसे पहले हमने मेगा पे क्लिक किया और टूल को डाउनलोड पे क्लिक कर दिया हमने ठीक है तो बेसिकली हमने क्या किया है डाउनलोड करके रखा हुआ है ठीक है डाउनलोड कर लिया था और हमने एक्स्टैक्ट भी कर लिया एक्स्टैक्ट करने के बाद हमने जह हमने फोल्डर खोला तो हमें हमारे सामने क्या आ नेक्स्ट पे दवाईए इंस्टॉल पे क्लिक कर दीजे और अब क्या नाम है कि हमें बेसिकली लांच करना है डीपी टूल को फिनिश कर दीजे तो अब हमारे सामने डीपी टूल लांच होगे आएगा देखिए यह है इंटरफेस डीपी टूल का बेसिकली कैसा इतना यह डेवलपर के फोरम से हैं बिलॉंग करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं इस टूल के फीचर के बारे में बात करते हैं तो इस टूल में क्या क्या फीचर से देखिए पांच में फीचर से रूट ऑप्शन है ठीक है बैक अप ऑप्शन है मैंनेज फाइल से टूल से और reboot options है, सबसे पहले हम root options की क्या आगया बात करते है ठीक है, तो सबसे पहले हम root option के अंदर देखते है root device है, जो की LG phone के लिए यह tool LG के किसी phone को root कर सकता है, हाँ भाईो यह tool किसी भी LG phone को root कर सकता है और उसके नीचे आप देखते हैं, इस button से चेक कर सकते है root status किसी भी LG phone का ठीक है, और जो तीसरा option है unroot, एक click से हम अपने phone को unroot कर सकते है चलिए अब backup पे देखते है, backup option के अंदर है कि इस backup button से हम phone का पूरा complete backup ले सकते है restore button से हम restore कर सकते हैं पूरा अपना backup और जो तीसरा backup है, तीसरा मतलब की option है जो की backup apps का है, इस button के मदद से हम अपने application का backup बना सकते है अब चलिए हम manage files के अंदर आते हैं, तो पहला button है install AP के इससे हम कोई भी application अपने phone में install कर सकते हैं push file मतलब की कोई भी file computer से लेकर हम basically phone पे भेज सकते हैं जबरदस्ती और तीसरा है wipe dalvik catch तो इससे क्या होता है कि हम अपने phone को basically reset कर देते हैं अब tool के अंदर देखिए log cat हम कोई भी log अपने phone का देख सकते हैं इस option के मदद से जैसे कि मतलब क्या error आ रहा है क्या update का कुछ जो भी issue होता है तो हर application कुछ log file बनाते रहते यह android आपका खुद log file पर create कर देता है कि यह error क्यों आया है ठीक है तो इससे आप देख सकते हैं इस button के मदद से adb shell का भी option है यहाँ पर adb command दे सकते हैं इसके मदद से device information में अगर आप click करते हैं तो इससे क्या होगा कि आपका जो complete device information है यह आपके computer screen पर देखेगा अब देखे रूट reboot option में क्या गया है कि एक button से हम अपना phone reboot कर सकते हैं दूसरा option है कि reboot अपने phone को recovery mode में कर सकते हैं तीसरा option है कि reboot into download mode कर सकते हैं मतलब कि अपना phone download mode में हम एक ही click पे reboot कर सकते हैं कि कहां से download करना हमारे website से आप जाईए और download करिए यह बहतरीन टूल आशा करता हूँ कि आपको हमारी पहली वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी और हम आगे भी ऐसे ही वीडियोस लाते रहेंगे अलग-अच्छे च्छे टूल्स क्यों जो कि आपको अच्छे सो धन्यवाद